नमस्कार दोस्तों, welcome to world affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. नाउ हाल ही में आपने ऐसे आर्टिकल्स काफ़ी पढ़े होंगे कि इंडिया ने हरा दिया है रशिया को और विदेशी मुद्रा भंडार में हम बन गए हैं रैंक फोर देश। यहाँ पे आप देखोगे टाइम्स ऑफ इंडिया की एक ट्वीट है, India forex reserve surpasses Russia to become world's fourth biggest. बहुत अच्छी बात है। और एक्चुअली ऐसा नहीं है कि हमने बहुत तरक्की करके रशिया को हरा दिया, रशिया के फॉरेक्स रिजर्व एक्चुअली गिर गए पिछले कुछ सालों में, उसकी वजह से बाय डिफॉल्ट हम आ गए हैं नंबर फोर रैंकिंग पर। तो यहाँ पे आप अगर देखोगे जो आर्टिकल है लिखा है India foreign exchange reserves world's fourth largest after surpassing Russia, क्योंकि आप अगर लिस्ट में देखो तो इंडिया के फॉरेक्स रिजर्व अब बस मार्जिनली थोड़े से ऊपर हैं compare to that of Russia. So 580 billion dollars काफ़ी बड़ा अमाउंट होता है ये। मगर क्या हम नंबर वन पे है? नहीं, नंबर वन पे यहाँ पे है चाइना। चाइना के पास टोटल फॉरेक्स रिजर्व है 3.3 ट्रिलियन डॉलर से भी ज़्यादा। मतलब आप कह लीजिए इंडिया के फॉरेक्स रिजर्व का रफली छः गुना ज़्यादा है चाइना के पास। जापान के पास है 1.3 ट्रिलियन, इंडिया के फॉरेक्स रिजर्व का रफली डबल ज़्यादा है। और इवन स्विट्जरलैंड के पास है 1 ट्रिलियन से ऊपर Foreign Exchange रिजर्व। और फिर आप देखोगे बाकी देश हैं यहाँ पे Saudi Arabia, South Korea, Singapore, ये सब कंट्रीज यहाँ पे आपको मिलेंगी। अब एक क्वेश्चन आपके माइंड में ये आएगा, यूएस यहाँ पर क्या है? इतनी बड़ी लिस्ट है और यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ही नहीं है। देखो यूएस अपनी करेंसी को क्यों होल्ड करेगा? उनके पास तो है फेडरल रिजर्व, वो जितना मर्जी चाहे डॉलर प्रिंट कर दे तो उनको कोई स्टोर करने की इतनी आवश्यकता है नहीं। वो जितना आप कह सकते हैं एक बड़े देश के पास होने चाहिए डॉलर्स, वो स्टोर करके रखते हैं फॉर इमरजेंसी पर्पस, मगर डॉलर्स के दम पे वो अपनी डॉलर को स्ट्रांग नहीं कर सकते, क्योंकि यूएस डॉलर स्ट्रांग है और कारणों की वजह से। उसके रीजंस हैं strong military, petro dollar, oil countries का सपोर्ट, और फिर सबसे बड़ी बात यूएस के पास है दुनिया के सबसे ज़्यादा गोल्ड रिजर्व। गोल्ड देखिए एक ऐसी चीज़ है जिसकी वैल्यू तब भी थी जब सम्राट अशोक राज करते थे, आज भी है 2021 में। और यूएस का जो सेंट्रल बैंक है इनका फेडरल रिजर्व यहाँ पे है 8000 टन से भी ज़रा सोना, और टोटल इनके रिजर्व का 79% है गोल्ड, वेरास इंडिया के टोटल रिजर्व का सिर्फ 8 या फिर 9% के आसपास है गोल्ड। तो यूएस टू बी ऑनेस्ट जितना भी आपको देखिए रिस्की है, काफ़ी ये लोग डेट उठाते हैं, जो इनके कोर फंडामेंटल्स हैं वो काफ़ी स्टेबल है। ये आज भी विश्वास करते हैं गोल्ड पर, सिल्वर पर, प्रीशियस मेटल्स पर, ऑयल पर, इकोनॉमी पर। खैर ये सब अलग बात है, मगर क्वेश्चन यहाँ पे मैं आपसे ये पूछूंगा, क्या आपके हिसाब से आने वाले 6-7 साल में इंडिया का टारगेट क्या होना चाहिए? क्या हमको कोशिश करनी चाहिए कि हमारे पास एक ट्रिलियन डॉलर्स के फॉरेक्स रिजर्व हों, या फिर हमारे पास जो गोल्ड रिजर्व है ये ज़्यादा होने चाहिए? इसके बारे में लिखिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग आंसर मिलेंगे। I would really like to read your answers. और कोई बढ़िया आंसर हुआ तो ऑब्वियसली बात है उसको मैं पिन भी कर दूंगा। नाउ सबसे बड़ा क्वेश्चन यहाँ पे आप पूछ सकते हैं, ऑल राइट, सो हमारे फॉरेक्स रिजर्व अब हो गए रैंक फोर पर। मगर क्या ये खुश होने की बात है? क्या हमने कोई तीर मार लिया यहाँ पर? वेल टू बी ऑनेस्ट खुश होने की बात तो है, क्योंकि फॉरेक्स रिजर्व जब आपके बढ़ते हैं और दुनिया की फोर्थ रैंक पे आप अगर हैं तो इसका मतलब ये है कि दुनिया भर के जो इन्वेस्टर्स हैं, जो निवेशक हैं, वो आपके देश में निवेश करने में ज़्यादा कंफर्टेबल फील करेंगे, क्योंकि उनको पता है कि अगर कल को कोई इकोनॉमिक संकट आया, कोई प्रॉब्लम आ गई, तो आपके पास इतना फॉरेक्स रिजर्व है कि आप संभाल लोगे पूरी इकोनॉमी को। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज के समय इंडिया के पास इतना फॉरेक्स रिजर्व है कि कल को अगर मान लो भारत कमाना बंद कर देता है, सबने टैक्स पे करने बंद कर दिए, सरकार की कोई कमाई नहीं हो रही, तब भी 18 महीने तक सरकार आराम से जो अपने इंपोर्ट्स हैं उसकी पेमेंट कर सकती है। ये काफ़ी बड़ा टाइम है। तो इससे एश्योरेंस मिलती है इन्वेस्टर्स को, और इसलिए हमने देखा है कि पिछले 9 महीने में highest ever foreign direct investment हुई है इंडिया में एट 67.5 बिलियन डॉलर्स। और इसका रीज़न यही है कि इन्वेस्टर्स को पता है कि यहाँ पर फॉरेक्स रिजर्व बढ़ रहे हैं, टैक्सेस ये लोग इंक्रीज कर नहीं रहे, ग्रेट टाइम टू इन्वेस्ट, और इसलिए इंडिया का स्टॉक मार्केट भी भाग रहा है और लगातार यहाँ पे निवेश भी हो रहा है। सो, यहाँ पे आप पूछ सकते हैं all right, so forex reserve increase होना अच्छी बात होती है, इससे कंट्री पर विश्वास जागता है बाकी कंपनीज का। आ, तो ये सब यूएस डॉलर पर बेस्ड है। तो हाँ देखिए, ज़्यादातर जो फॉरेक्स रिजर्व है दुनिया भर में, चाहे चाइना के हो, यूएस के हो, इंडिया के हो, ज़्यादातर आपको मिलेगा वहाँ पे यूएस डॉलर या फिर यूएस डॉलर एसेट्स। अब ये क्या होते हैं यूएस डॉलर एसेट्स, बस समझाता हूँ आपको। एक बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल मैं आपको दूंगा समझने के लिए। यहाँ पे है एक भारतीय नागरिक, ये है एक एक्सपोर्टर, इनकी बहुत बड़ी फैक्ट्री है, दवाइयाँ बनाते हैं ये, और उसके बाद ये एक्सपोर्ट करते हैं ये टू यूएसए। तो इनकी जो दवाइयाँ हैं ये बन चुकी हैं। अब ये मिले यहाँ पर अंकल सैम से। इन्होंने यहाँ पर ये कहा कि ये मेडिसिन आप परचेज कर लीजिए, इसके बदले में मुझे टेन मिलियन डॉलर्स पे कर दो। इन्होंने कहा ठीक है बिल्कुल। इन्होंने टेन मिलियन डॉलर्स दे दिए यहाँ पर इंडियन एक्सपोर्टर को। अब Indian exporter ten million dollars का क्या करेगा, इनको चाहिए रुपीज़। जो इनके वर्कर्स हैं, जो इन यहाँ पे काम होता है इंडिया में, उसके लिए रुपीज़ चाहिए होंगे इनको। तो ये अपने डॉलर्स को लेकर पहले जाएंगे एसबीआई के पास, ये कहेंगे कि प्लीज़ इन डॉलर्स का एक्सचेंज रेट के हिसाब से मुझे पे कर दो आप रुपीज़। तो एसबीआई इनको दे देगा रुपीज़। अब एसबीआई जो ये डॉलर है ये दे देगा आरबीआई को। तो आरबीआई के पास ऐसे आ गए टेन मिलियन डॉलर्स। अब आरबीआई डॉलर को देख रहा है, डॉलर आरबीआई को देख रहा है। अब आरबीआई सोच रहा है क्या करूँ इसका, ये इसको मैं रख दूंगा अपनी तिजोरी में तो धूल खाएगा। मगर तभी यूएस बीच में आता है। यूएस कहता है नहीं नहीं, आप इसको रखिए मत, आप जो ये टेन मिलियन डॉलर्स है ये आप मुझे दो उधार के रूप में, और उसके बदले में मैं आपको हर साल एक से लेकर दो परसेंट का इंटरेस्ट पे करूंगा।
आरबीआई कहेगा मैं ऐसा क्यों करूंगा? यूएस कहता है कि एटलीस्ट आपको कुछ रिटर्न तो मिल रहा है, और दूसरी बात यह है कि मैं आपको इसके बदले में दूंगा यूएस ट्रेजरी पेपर। ये ऑलमोस्ट यूएस डॉलर के बराबर ही है क्योंकि इसको बैकिंग मिलती है यूएस गवर्नमेंट की। और यहाँ पे लिखा होगा कि 10 साल के लिए ये 10 मिलियन डॉलर्स ये होगा यूएस के, 10 साल बाद ये वापस आपको जो ये अमाउंट है चुका देंगे। तो आरबीआई को पता है कि यूएस बहुत ही स्टेबल कंट्री है, दुनिया इधर से उधर हो जाए यूएस अपनी जगह बनी रहेगी, इनकी करेंसी भी स्ट्रांग है, डॉलर कहीं जाने वाला है नहीं। तो ये इसलिए क्या करेंगे यहाँ पर यूएस के जो ट्रेजरी पेपर्स हैं ये कर लेंगे परचेज। तो अब आरबीआई का जो फॉरेक्स रिजर्व है यहाँ पे आ गए यूएस डॉलर एसेट्स, ठीक है, इसको हम कहेंगे एक यूएस डॉलर एसेट। और एक्चुअली आरबीआई ने पिछले कुछ सालों में बहुत सारे इस तरीके से यूएस एसेट्स परचेज किए हैं। यहाँ पे आप देखोगे द इकोनॉमिक टाइम्स का आर्टिकल है दिसंबर 2020 का कि India emerges fastest growing investor in US treasury papers. RBI बहुत ही बड़े स्केल पर जो ये ट्रेजरी पेपर्स है ये परचेज कर रहा है और एक तरीके से इससे आरबीआई इनडायरेक्टली जो यूएस डेट मार्केट है उसको सपोर्ट भी करता है। अब यहाँ पे आप पूछेंगे अब यूएस को यहाँ पे क्या मिलता है? इन्होंने बेसिकली जो करेंसी इन्होंने छापी थी यही इनको वापस मिल गई और इसके बदले में वन और या फिर टू परसेंट के आसपास जो इंटरेस्ट रेट है ये पे करेंगे ये आरबीआई को। देखो यूएस को पहली बात तो ये अमाउंट मिला है बहुत ही बड़ी मात्रा में, टेन मिलियन डॉलर्स इकट्ठे मिले हैं। ये लगाएंगे ये अमाउंट अपने देश में, अपने देश को और बढ़िया करेंगे, यहाँ पे जो लिविंग स्टैंडर्ड्स हैं इंप्रूव करेंगे, अपनी आर्मी को स्ट्रॉन्ग करेंगे, स्पेस एक्स को पैसे देंगे, इलॉन मस्क को स्ट्रॉन्ग करेंगे कि और सैटेलाइट्स लॉन्च करो, बेसिकली अपनी कंट्री को और बेहतरीन बनाएंगे ताकि कल को आने वाले 20-30 साल में अगर इंडिया में कोई लड़का पैदा होता है जिसके बारहवीं में अच्छे नंबर आ गए, जिसने आईआईटी कर ली, फिर बाद में वो इंडिया में काम नहीं करेगा, वो सीधा यूएस में आकर गूगल, फेसबुक, स्पेस एक्स इन सब में काम करेगा या फिर खुद एक नई कंपनी बनाएगा जो यूएस इकोनॉमी को कंट्रीब्यूट करेगी। अब इसका मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि इंडिया यहाँ पे गलती कर रहा है, हम लोग अपनी तरफ से सही कर रहे हैं, मगर यूएस के लॉन्ग टर्म गोल्स यहाँ पर ये रहते हैं, ये जो ये अमाउंट है ये लगा देते हैं, ये अपनी कंट्री में इनकी जो इंडस्ट्री है ये ग्रो करती है, नई कंपनीज आती हैं, अमेजॉन, स्पेस एक्स, माइक्रोसॉफ्ट, नई कंपनीज ग्रो करती रहती हैं, फिर ये कंपनीज देती हैं टैक्स यूएस को और यूएस बड़े आराम से हंसते खेलते दस साल बाद जो ये यहाँ पर अमाउंट है ये वापस कर देता है। तो इसलिए काफ़ी बार आपने देखा होगा कि लिखा होता है कि इंडिया के फॉरेक्स रिजर्व में प्राइमरली आपको मिलेगी चार चीज़ें। एक तो होती है फॉरेन करेंसी एसेट, फिर लिखा होगा गोल्ड है हमारे पास, फिर यहाँ पे दो और चीज़ें होती हैं स्पेशल ड्राइंग राइट्स और रिजर्व और रिजर्व ट्रांच पोजीशन। ये दोनों जो लास्ट की दो चीज़ें हैं ना, ये जुड़ी हुई हैं इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से और इनका कंट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा कम होता है, रफली आप कह सकते हैं आ, सात आठ बिलियन डॉलर्स का मैक्सिमम मेजर जो चंक है आरबीआई के फॉरेक्स रिजर्व का, इसमें आपको मिलेगा या तो गोल्ड, सोने की ईंटें जो आरबीआई में पड़ी हुई हैं, या फिर फॉरेन करेंसी एसेट्स। अब यहाँ पे आप कह सकते हैं मैं नहीं मानता कि गोल्ड आरबीआई के पास कम है, ये जो यूएस के ट्रेजरी पेपर्स हैं और बॉन्ड वगैरह ये सब ज़्यादा है। तो एक बार आरबीआई की वेबसाइट पर जाकर देख लेते हैं ये चीज़। और बाय द वे जो मैं यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ आप भी सर्च कर सकते हैं, बस गूगल कर लीजिएगा आरबीआई फॉरेक्स रिजर्व, और यहाँ पे भी लिखा है पाकिस्तान फॉरेक्स रिजर्व, ये रहने देते हैं। हाँ, यहाँ पे क्लिक करते हैं आरबीआई वीकली स्टैटिस्टिकल सप्लीमेंट, और यहाँ पे आप देखोगे लिखा है Foreign Exchange रिजर्व 12 मार्च 2021, इस पर क्लिक किया हमने और यहाँ पे आप देख पाओगे नंबर वन पे सबसे ज़्यादा हमारे पास है फॉरेन करेंसी एसेट्स। इसमें ज़्यादातर हमारे पास है यूएस ट्रेजरी बिल्स, बाकी कंट्रीज़ के भी हो सकते हैं मगर वो बहुत कम होते हैं। ज़्यादातर आरबीआई को और दुनिया भर के सेंट्रल बैंक्स को भरोसा है यूएस के ट्रेजरी बिल्स पर। और फिर उसके बाद आपको लिखिएगा गोल्ड, और फिर of course special drawing right और आईएमएफ में रिजर्व पोजीशन, और इन सबसे मिलके बनता है हमारा Foreign Exchange रिजर्व, जो अब रशिया के भी पार चला गया है। ग्रेट जॉब, बहुत अच्छा लग रहा है सुन के। सो, ये है एंड एक मिनट रुको, ये कोर्स आते हैं Unacademy के, Unacademy डॉट कॉम पे आप आ सकते हैं और यहाँ पे कोई भी कोर्स आपको परचेज करना है, SSC, bank, railways, MPSC, UPSC, आप वेरियस एग्जाम के जो कोर्सेज हैं परचेज कर सकते हैं। और ये है ओरिजिनल प्राइस, ये पे मत कर देना, सिंपली यहाँ पर एक कोड यूज़ करो PD10 और आपको मिलेगा डिस्काउंट। ये होगा आपका discounted price after using the code PD10। So use the code PD10 because PD10 means discount. तो ये एंड इस वीडियो का। Thank you for listening and as always God bless you all.